हाय स्टूडेंट्स, आज की हमारी worksheet है worksheet ten, subject science, class ninth. ज़्यादा वक्त आपका नहीं लेंगे। स्टार्ट करने से पहले आप लोग मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो ये है हमारी worksheet. worksheet का मैटर है पदार्थ। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पदार्थ है तो हमने ये बात कर रहे हैं दो बच्चे, तो ये कह रहे हैं ज्ञान, लड़की इसको बोलते हैं ज्ञान, आपने पदार्थ के बारे में क्या जाना? तो बच्चा बोलता है, ज्ञान बोलता है कि हमने पदार्थ के बारे में बहुत कुछ जाना है। सबसे पहली बात, पदार्थ कणों से बना होता है। अब कण क्या होते हैं? कण कण के गुण हैं, कण के बीच में रिक्त स्थान होता है, डॉट डॉट इस तरह के डॉट डॉट कण होते हैं, इनके बीच में रिक्त स्थान होता है और ये एक दूसरे के आकर्षित करते हैं और निरंतर गतिशील होते हैं। ये आपस में ये गतिशील रहते हैं और एक दूसरे को अट्रैक्ट करते रहते हैं, अपनी तरफ खींचते रहते हैं, आकर्षित करते रहते हैं। ठीक है, तो अब कण से मिलके बनता है पदार्थ, कण से मिलके बनता है हमारा पदार्थ। ठीक है, पदार्थ क्या होता है? पदार्थ कोई भी ऐसी चीज, कोई भी ऐसी चीज हो सकती है जिसका द्रव्यमान हो, जिसमें मास होता है और जो स्थान घेरता हो। जैसे आपके घर में जितनी भी चीजें हैं वो पदार्थ है। इवन आप भी पदार्थ का रूप है, क्योंकि सब में द्रव्यमान है, सबका मास होता है, द्रव्यमान होता है, द्रव्यमान को इंग्लिश में मास बोलते हैं। और हर किसी कोई स्थान घेरता है, यानी कि उसको आयतन होता है। कोई भी ऐसी चीज जो स्थान घेरती हो, जो आयतन है और या द्रव्यमान जिसका हो, उसे पदार्थ कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं कि पदार्थ के प्रकार कितने हैं। तो पदार्थ के दो प्रकार हैं। पदार्थ दो तरह के होते हैं, एक शुद्ध और एक मिश्रित। शुद्ध को पढ़ते हैं। शुद्ध पदार्थ में पिछले हमने worksheet में पढ़ा था तत्व और यौगिक। ठीक है, तत्व क्या होता है भाई? वह छोटे छोटा जिसको हम विभाजित कह रहे ना, भौतिक विधि से विभाजित किया जाता किया गया पदार्थ, छोटा भाग, लोहा, सोना, बहुत छोटा छोटा होता है, उसको तत्व बोलते हैं। ठीक है, इसमें मेन बात यह है कि ये आपका छोटा ही छोटा हिस्सा होता है, छोटी छोटी जो चीजें तत्वों से मिलके यौगिक बनता है, तत्वों से मिलकर यौगिक बनता है। यानी दो या दो से अधिक अगर तत्व होंगे, उनको जब रासायनिक क्रिया की जाएगी तो उसे यौगिक कहेंगे। अब एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे सोना, लोहा, ठीक है, इस तरह के तत्व हैं, सिंगल चीजें हैं, सोना, लोहा, चांदी, ये सब तत्व हैं। ठीक है, और हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। लेकिन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब मिलते हैं तो क्या बनता है? पानी।
पानी यौगिक है क्योंकि ये दो या दो से अधिक तत्वों से बन रहा है, रासायनिक क्रिया के द्वारा बन रहा है। एक निश्चित अनुपात है कि H दो मिलाने हैं, हाइड्रोजन दो मिलाने हैं और ऑक्सीजन एक है, तब जाके पानी बनेगा। ठीक इसी प्रकार से ग्लूकोज भी यौगिक है क्योंकि ये भी जो दो या दो से अधिक तत्व हैं उनका एक निश्चित अनुपात है, उनसे मिलके बना होता है। दोनों समझ में आ गए, ये स्मॉलेस्ट थिंग है और ये तत्वों से मिलके बना होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पदार्थ का दूसरा प्रकार है मिश्रण। हमने शुद्ध प्रकार पढ़ लिया और मिश्रण प्रकार पढ़ते हैं। मिश्रण में आता है समांगी और विषमांगी। समांगी मतलब कि समान रूप से मिल जाना, यानी जो मिश्रण है यौगिक या तत्वों से जो भी मिलके बनते हैं, दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक से मिलके बनते हैं, लेकिन अगर समान रूप से मिले होते हैं तो उसको मिश्रण, समांगी मिश्रण कहते हैं। इसका नाम है विलयन भी हो सकता है। जैसे नमक और पानी का घोल आपने सुना होगा, तो नमक और पानी को जब मिलाया जाता है तो नमक जो है पानी में बराबर मात्रा में मिल जाता है, ठीक है, तो समांगी मिश्रण में आ गया। इसी तरह से हवा है और या चीनी पानी ले लो, ये होता है, तो ये सारा जो है समांगी मिश्रण में आ गया। विषमांगी में, विषमांगी मिश्रण में दो तरह का आ गया, निलंबन और कोलाइडस। निलंबन जैसे मिट्टी और पानी है, ठीक। कोलाइडस मतलब ये अब दूध और पानी, दूध और पानी मिल तो जाते हैं लेकिन हम इसके आर पार नहीं देख सकते ना, पानी में अगर दूध मिलाते तो उसके आर पार नहीं देख सकते, लेकिन विलयन में हम देख सकते हैं। जैसे कि नमक और पानी में हम अगर नम पानी में नमक मिला देते तो हम नमक के आर पार देख सकते हैं। और निलंबन है जिसमें देखिए मिट्टी अगर पानी में मिलाते हैं, तीनों पानी से ही लिया गया है, नमक और पानी है तो नमक घुल जाएगा, दिखेगा नहीं। दूध पानी है, दूध भी घुल जाएगा लेकिन उसका रास्ता हमें नजर नहीं आएगा, पानी का पाथ नजर नहीं आएगा। निलंबन क्या है, मिट्टी और पानी है, यानी पानी में मिट्टी मिलाएंगे तो वो मिट्टी नीचे बैठ जाएगी, वो पूरी तरह से ऐसे नहीं मिलेगी और रास्ता भी हमें नजर नहीं आएगा। तो इस तरह से हमने ये दो प्रकार पढ़ लिए जल्दी जल्दी। नौ पदार्थ की अवस्थाएं इसके बारे में जानते हैं। पदार्थ तीन रूप में पाया जाता है, गैस, द्रव और ठोस, ठीक है। उदाहरण लेके चलते हैं जल। जल देखिए हमें गैस में भी पाया जाता है, गैस रूप में जैसे कि भाप, द्रव में पाया जाता है जल है, और ठोस रूप यानी बर्फ के रूप में पाया जाता है। इसको ये बता रहा है किस तरह से, ये देखिए चक्र बना रखा है। चक्र कैसे बना हुआ है कि जब गैस, ये ये एरो दिख रहा है, ये ऊपर जा रहा है, द्रव भाप बनेगी तो गैस बनेगी, गैस संघनन होएगी तो द्रव बन जाएगी। ठीक वैसे ही ठोस जब गलेगी, संगलन मतलब गलेगी तो क्या बनेगी, द्रव बन जाएगी, द्रव अगर जमेगा तो ठोस बनेगा। आपस में ये क्रिया है। ठीक ऐसे गैस का है, गैस ठोस बन सकती है और ठोस गैस बन सकती है।
बन जाती है ना। और अवस्थाएं हैं, ये तीनों अवस्थाएं होंगी, ठोस, द्रव और गैस। तो इस तरह से ये चीजें समझ में आ गई होगी। तापमान कम या अधिक होने पर ये होता है सब कुछ, कि तापमान अगर बढ़ता है तो कोई भी ठोस चीज द्रव बदल जाती है, और बढ़ेगा तापमान तो गैस बनेगी। उल्टा क्या लें, अगर तापमान कम होता जाएगा तो उल्टी अवस्थाएं आ जाएंगी। चलिए इतना समझ में आ गया तो हम क्वेश्चंस लेते हैं, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चंस पे। ठीक है, क्वेश्चंस को लेते हैं, कलर दूसरा ले लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है, एक ऐसे पदार्थ का नाम बताइए जो हमारे आसपास तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। तो हमने अभी अभी पढ़ा कि जल है जो तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है, सबसे आसान है, आपको इसका पता भी है कि जल ठोस, द्रव और गैस तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर एक हो गया। प्रश्न दो, विलयन निलंबन से किस प्रकार भिन्न है? तो हमने विलयन और निलंबन पढ़ा, क्या समझ में आया हमें? देखिए ये तो बहुत ही छोटे छोटे कण हो जाते हैं, हमें पता भी नहीं चलेगा, और ये पूरी तरह से घुल जाते हैं। निलंबन में पूरी तरह से घुल नहीं रहते। उदाहरण आप लिख सकते हैं नमक पानी, और उधर लिख सकते हैं मिट्टी पानी। तो इसका प्रॉपर हम डिफरेंस देखते हैं। विलयन एक समांगी मिश्रण है, पहली बात तो यह है विलयन एक समांगी मिश्रण है, एक समांगी मिश्रण है, जबकि निलंबन एक विसमांगी मिश्रण है। हमने यहाँ प्रकार में पढ़ा भी था। विलयन में विलेय कण का आकार बहुत छोटा होता है, बहुत सूक्ष्म होता है। तो जो भी कण मिलता है, विलेय मतलब जो मिलता है, जैसे पानी में क्या मिल रहा है, नमक, तो नमक को विलेय बोलेंगे। ठीक है, नमक को क्या बोलेंगे, विलेय। तो लेकिन इसका उल्टा है, निलंबन में जो विलेय कण है उसका आकार बड़ा होता है। जैसे पानी में मिट्टी मिल रहा था, मिट्टी का आकार बड़ा होता है, नमक की तुलना में वो बड़े होते हैं उसके कण। नेक्स्ट है, विलयन के कणों को सूक्ष्मदर्शी से नहीं देख सकते। अगर वो मिल जाए पानी में तो हम उसको नहीं देख सकते, लेकिन निलंबन के कणों को देखा जा सकता है आराम से। उदाहरण हो गया वही समुद्री जल, सोडा जल, पानी में चीनी या पानी में नमक, जो हमने यहाँ उदाहरण लिया था। यहाँ पे कुछ और उदाहरण भी है हमारे सामने। यहाँ पर भी निलंबन के उदाहरण है, जल में आटा मिला दिया या जल में मिट्टी मिला दी थी हमने, ठीक है, दूध मैग्नेशिया या जल में चौक मिला दोगे, तो ये सारे एक तरह से हम दोनों में डिफरेंस आराम से बना सकते हैं। इसको आप टेबल फॉर्म में भी लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, यौगिक। यौगिक किसे कहते हैं और किन्हीं दो यौगिकों के नाम लिखिए। तो हमने पढ़ा था कि यौगिक दो या दो से अधिक तत्वों से जो मिलके बनता है और उनके बीच रासायनिक क्रिया होती है तो यौगिक बनते हैं। दो उदाहरण पूछा तो दोनों उदाहरण हमारे पास यहाँ भी हैं और हमने यहाँ लिख भी दिया है, जल और ग्लूकोज। समझ में आ गया, क्लियर हो रहा है, ठीक। अब चौथा क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, मिश्रण किसे कहते हैं और इनमें बताना है कि किस प्रकार का मिश्रण है।
तो मिश्रण भी दो या दो से अधिक तत्वों या यौगिकों से मिलकर बनता है। ये हमने पढ़ा था पिछले worksheet में भी कि दो या दो से अधिक तत्वों या यौगिक से मिलकर बनता है मिश्रण। इसका कोई निश्चित अनुपात नहीं, किसी भी मात्रा में हम इसे ले सकते हैं। पिछले worksheet में हमने पढ़ा भी था, आप देख सकते हैं वीडियो को, चैनल पे आपको मिल जाएगा। अभी पूछ रहा है नमक और जल। अच्छा, नमक और जल कौन सा मिश्रण है? समांगी है ना, हमने यहाँ पढ़ा था कि अगर जल में नमक मिलाएंगे समांगी है, समांग रूप से मिल जाता है, दिखाई नहीं देते कण। मिट्टी और जल विसमांगी है, समा मिलता तो है लेकिन हम इसके कण को देख सकते हैं, मोटे कण होते हैं, दिखाई दे सकते हैं आराम से। दूध और जल भी विषमांगी, लेकिन विषमांगी में कोलाइडस है। कोलाइडस मतलब क्या होता है कि जल का रास्ता आपको नजर नहीं आएगा, यानी जल के आर पार आप देख नहीं सकते अगर दूध मिला दे तो। तो इस तरह से हमारे सारे क्वेश्चंस खत्म होते हैं। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। Okay, keep watching, bye bye.
Yeah.